हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों अभी जो है सीटेट 2022 के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिए गए हैं। अगर आपने भी डीएलएड या फिर बीएड वगैरह वगैरह किया हुआ है, आपको टीचर बनना है, तो आपको जो है सीटेट 2022 का जो एग्जामिनेशन है उसमें आपको ज़रूर बैठना चाहिए। और इसके लिए जो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं उसमें जो है इसका डेट भी मेंशन कर दिया गया है कि इसके लिए जो है कब से कब तक ऑनलाइन फॉर्म फिल किया जाएगा और इसका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा उसका भी यहाँ पे जो मंथ है उसको बता दिया गया है कि इस मंथ से लेकर इस मंथ के बीच में जो है इसका एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि अगर आप भी सीटेट का फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए, कितना एप्लीकेशन फ़ी आपको देना होगा, कब से कब तक फॉर्म फिल किया जाएगा, मतलब जितने भी जानकारी होंगे हम आपको बताएंगे कि इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज़ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए सीटेट के आप ऑफिशियल पोर्टल पे आएंगे तो थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे पब्लिक नोटिस जो है जारी किए गए हैं सीटेट दिसंबर 2022 एग्जामिनेशन के लिए। इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने जो है एक तरह से पब्लिक नोटिस डाउनलोड होगा जो कि 20 अक्टूबर 2022 को जारी किए गए हैं। इसमें देख सकते हैं कि क्लियर मेंशन है कि सीटेट 2022 के लिए इसका जो एग्ज़ाम है दिसंबर 2022 से लेकर जनवरी 2023 के बीच में लिए जा सकते हैं। और इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि 31/10/2022 से, ठीक है, लेकर 24 नवंबर 2022 तक फॉर्म फिल किया जाएगा और 25/11/2022 तक जो है आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं, इसके बारे में बताया गया है। इसमें देखिए पेपर वन और टू होता है, तो जैसे कि मान लीजिए ओनली आप पेपर वन के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं या फिर टू के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपया है और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये यहाँ पे रखे गए हैं। और दोनों पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बारह सौ और यहाँ पे छः सौ रुपये आपको देना होगा, जैसे कि यहाँ पे क्लियर मेंशन है। पेपर वन पेपर टू क्या होते हैं इसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको जो है हिंदी में भी जारी किया गया है, आप चाहें तो इसको हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। अब आपको आना है easy to net dot com पे, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। यहाँ पे आएंगे तो लेटेस्ट अपडेट में आप देखेंगे कि सीटेट के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं उसके बिहाफ पे सभी जानकारी हमने यहाँ पे एक लेख के माध्यम से लिख दिया है, जिसके माध्यम से आप समझ सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी दिया हुआ है, जैसे कि एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, मतलब जितने भी जानकारी है मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। सबसे पहले हम समझते हैं कि Eligibility Criteria इसमें क्या मांगे जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप भी सीटेट के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, तो आपके पास क्या-क्या योग्यता होना चाहिए। मैंने आपको इसमें बताया कि दो स्टेज होते हैं, जैसे कि प्राइमरी स्टेज होते हैं और यहाँ पे एलिमेंट्री स्टेज होते हैं।
तो प्राइमरी स्टेज की हम बात करें तो अगर आप क्लास वन से लेकर फाइव तक के टीचर बनना चाहते हैं तो पेपर वन के लिए फॉर्म फिल करेंगे प्राइमरी स्टेज के लिए, और एलिमेंट्री स्टेज के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपको जो है पेपर टू का फॉर्म फिल करना होगा, जिसमें आप छवीं से लेकर जो है आठवीं तक के टीचर बनेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जिसके लिए आप, आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं उसके लिए अलग अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखे गए हैं। जैसे कि दोनों के लिए भरेंगे तो दोनों को आपको फुलफिल करना होगा, एक के लिए भरेंगे तो एक का जो है आपको फुलफिल करना होगा। जैसे कि आप प्राइमरी स्टेज के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो अगर आपने बारहवीं पास कर लिया है पचास परसेंट मार्क्स के साथ और आप दो इयर्स का जो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है उसमें आप फाइनल ईयर में हैं या फिर पास कर गए हैं तो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे सेम वही चीज़ लागू होता है, लेकिन अगर आप एन सी टी ई से पास किए हुए हैं तो अगर आप इंटर में पैंतालीस परसेंट भी आपका है तो इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अगर आपका ये फुल नहीं कर रहा है तो आप ये भरेंगे, इसके माध्यम से भरेंगे। मतलब यहाँ पे अलग अलग जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताए गए हैं कि आपका ये नहीं है तो इसके माध्यम से भर सकते हैं, आपका ये नहीं है तो इसके माध्यम से भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि जो भी चार ईयर का बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन जैसे कि बी एल एड होता है उसके माध्यम से अगर आपने किया हुआ है और इंटर में आपका जो है पचास परसेंट मार्क्स है तो भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद यही बताया गया है कि अगर आप बारहवीं पास हैं, ठीक है, पचास परसेंट मार्क के साथ और दो इयर्स का जो डिप्लोमा इन एजुकेशन होता है स्पेशल एजुकेशन के माध्यम से आप पास कर गए हैं या फिर फाइनल ईयर में अपेयरिंग है तो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है पचास परसेंट मार्क्स के साथ आप पास हैं और बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी कि आपने बीएड किया हुआ है तो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो एलिमेंट्री स्टेज है इसमें क्लास छवीं से लेकर जो है आठवीं तक के जो भी टीचर बनना चाहते हैं वो फॉर्म को फिल करते हैं। तो इसमें देखिए क्या मांगे, अगर आप ग्रेजुएशन पास हैं और साथ ही साथ यहाँ पे दो इयर्स का जो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है, ठीक है, उसमें आप अपेयरिंग है या फिर फाइनल ईयर में है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आपका ये नहीं है तो इसको आप फुल फिल करेंगे, जैसे कि आप ग्रेजुएशन पास कर कर चुके हैं कम से कम पचास परसेंट मार्क के साथ और आप एक ईयर्स का जो बैचलर इन एजुकेशन होता है बी एड होता है उसमें आप पास हैं या फिर अपेयरिंग है तो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपने ग्रेजुएशन जो है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स से पास किया हुआ है, ठीक है, और एक ईयर्स का जो बैचलर इन एजुकेशन होता है यानी कि बीएड होता है आप उसमें पास कर गए हैं या फिर अपेयरिंग है तो भी इस फॉर्म को फिल करेंगे, लेकिन N C N C T E इसमें भी रिकॉग्नाइज होना चाहिए। उसके बाद मान लीजिए आपने जो है बारहवीं पास किया हुआ है और चार साल का जो आपका bachelor in elementary education course होता है वो आपने किया हुआ है तो आप इसमें फॉर्म को फिल कर पाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे कई बार आप देखते हैं कि इंटीग्रेटेड भी लोग यहाँ पे कोर्स करते हैं, जैसे कि इंटर के बाद जो है डायरेक्ट यहाँ पे बीए के साथ जो है बीएड करते हैं, तो अगर आपने वैसा भी इंटीग्रेटेड कोर्स किया हुआ है तो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन पचास परसेंट मार्क्स के साथ पास किए हुए हैं और एक साल का जो बीएड होता है स्पेशल एजुकेशन के माध्यम से आपने पास किया है या फिर अपेयरिंग है तो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैंने यहाँ पे समझा दिया कि अगर आप पेपर वन और पेपर टू के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपके पास क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने चाहिए।
नीचे आएंगे तो इसका जो एग्जाम का पैटर्न है वो भी मैंने यहाँ पे बताया हुआ है कि पेपर वन के लिए और पेपर टू के लिए क्या-क्या, मतलब किस तरह से इसका जो है पैटर्न होता है। जैसे कि सब्जेक्ट वाइज भी मैंने यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है, कितना क्वेश्चन रहेगा, कितना मार्क्स आपको मिलेगा, यानी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है पेपर वन में रहते हैं, डेढ़ सौ उसका नंबर भी आपको दिया जाता है। और पेपर टू की हम बात करें तो इसमें देख सकते हैं कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट रहेगा, कितना क्वेश्चन रहेगा, कितना मार्क्स मिलेंगे, सारा चीज़ यहाँ पे बताया गया है। इसका हम सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो इसमें साफ-साफ बताया गया है कि इसमें जो है ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें जो है चार विकल्प होते हैं, जिसमें से एक का जो है आंसर आपको देना होता है। इस तरह से जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और सभी को आपको आंसर करना होगा। इसमें किसी प्रकार का कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, इस बात को समझिएगा। और सीटेट का जो है पेपर दो भाग में होता है, जैसे कि वन के लिए जो अप्लाई करेंगे वो एक से लेकर पाँचवीं तक का शिक्षक बनना चाहते हैं और टू के लिए अप्लाई करेंगे वो जो है छवीं से लेकर आठवीं तक के शिक्षक बनना चाहते हैं। आप चाहें तो दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पे आएंगे तो मैंने इसको लिंक भी दिया हुआ है जहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को हम एक पर्टिकुलर वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको बताएंगे किस तरह से फॉर्म को आप फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी देंगे जिसके माध्यम से आपको समझ में आएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि जो भी सीटेट का नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं उसके बिहाफ पे कब से कब तक फॉर्म को फिल किया जाएगा, किस तरह से आपका सिलेक्शन होता है, क्या-क्या आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने चाहिए, ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।